हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। आज के टिप्स एकदम जुगाड़ वाले हैं, जिससे हमारा टाइम तो बचेगा ही, साथ में हम सामानों को ख़राब होने से कैसे बचाएं वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला टिप हमारा माचिस को लेकर है। बारिश के मौसम में माचिस बहुत ही जल्दी सिल जाता है, यानी नरम हो जाता है, जिसकी वजह से ये जलता नहीं है। जब हम इसे ऐसे जलाते हैं तो ये जलता नहीं है, इसका मसाला ख़राब हो जाता है। तो इसे हम कैसे जलाएं या फिर इसे अगर आपको तुरंत जलाना है तो उसके लिए आप क्या करें वो मैं आपको बताऊंगी। तो हम क्या करेंगे कि प्रेस को यानी आयरन को गर्म कर लेंगे। तो आयरन को हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। जब आयरन थोड़ा गर्म हो जाए उसके बाद माचिस को इस तरीके से आयरन के ऊपर हम इसको सेक लेंगे, यानी गर्म कर लेंगे। तो माचिस को हमें पूरे साइड से इस तरीके से सेक लेना है ताकि ये अंदर तक इसकी गर्मी पहुंच जाए, ताकि इसके अंदर जो काड़ी है ना वो भी अच्छे से गर्म हो जाए। तो इस तरीके से आप सेक लें। फिर उसके बाद आप इस तरीके से टच करके देख लें। जब आपको लगे कि माचिस गर्म हो गया है उसके बाद आप इस तरीके से जला लें। तो देखिए एकदम आसानी से जल गया एक ही बार में। तो है ना कमाल का टिप, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप हमारा नारियल को लेकर है। जब इस तरीके से टूटा हुआ नारियल हम रख देते हैं तो दूसरे दिन इसके ऊपर हल्का सा पीला परत हो जाता है या फिर ये चिपचिपा हो जाता है। फ्रिज में रखें तो भी ये चिपचिपापन इसमें आ ही जाता है। तो ऐसा नहीं हो उसके लिए मैं आपको टिप बताती हूँ। तो आप ले लें नारियल का तेल, सिर्फ दो से तीन ड्रॉप नारियल का तेल इस तरीके से नारियल में डाल दें। उसके बाद उंगली से इस तरीके से स्प्रेड कर दें, यानी नारियल पर ऐसे लगा दें। अगर नारियल का तेल नहीं है तो आप इसके जगह पर रिफाइंड ऑयल ले सकती हैं। तो यहाँ पर हमने नारियल में अच्छे से तेल को लगा दिया है, ये देखिए। अब इसे आप ऐसे ही बाहर रखिए या फिर फ्रिज में रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा एक से दो दिन तक। तो है ना कमाल का टिप। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप हमारा कपूर को लेकर है। जब भी हम कपूर को इस तरीके से डब्बे में रखते हैं तो क्या होता है कि हम इसे बार-बार खोलते हैं इस्तेमाल करने के लिए। तो क्या होता है कि इसमें का जो कपूर है, बोलते हैं ना कि उड़ जाता है, यानी गलने लगता है। तो कपूर गले नहीं, उसके लिए इसमें थोड़े से चावल के दाने डाल दें और कपूर वाला जो डब्बा है उसे अच्छे से बंद कर दें। उसके बाद हल्का सा शेक कर दें ताकि चावल हर जगह चला जाए। अब इससे कपूर बिल्कुल भी गलेगा नहीं। तो एक बार इस टिप को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप हमारा जैम की बॉटल को लेकर है। इस तरीके का जैम का बॉटल तो हर घर में रहता है। जैम ख़त्म हो जाता है उसके बाद हम इसका रीयूज करते हैं, यानी इसमें कुछ और सामान रखने के लिए हम इसे इस्तेमाल कर लेते हैं। तो उससे पहले हम इसके स्टिकर को निकालते हैं।
तो इसके स्टिकर को थोड़ा सा कैंची से कट कर लें, उसके बाद इसे इस तरीके से निकाल लें। एकदम आसानी से निकल जाता है। आपको गर्म या ठंडा पानी में डालने की ज़रूरत भी नहीं है और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कोई प्रकार का गम नहीं लगा होता है जिससे ये नहीं निकले। एकदम आसानी से ये इस तरीके से निकल जाएगा। तो यहाँ पर हमने स्टिकर को निकाल दिया है बॉटल में से। अब इसके अंदर जो जैम लगा है ना, इसे हम साफ़ कर लेते हैं। तो उसके लिए हम इसमें आधा गिलास गुनगुना पानी डालेंगे। आप चाहे तो नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, गुनगुना पानी से थोड़ा सा जल्दी ये साफ़ होगा। उसके बाद इसका ढक्कन बंद करके इस तरीके से शेक कर लेंगे आधा मिनट के लिए। तो आप देख सकती हैं कि हमने इसको अच्छे से शेक कर लिया है और ये देखिए इसमें जैम बिल्कुल भी नहीं लगा है, सारा जैम पानी में मिक्स हो गया है। तो अब हम पानी को गिरा कर इसे अच्छे से धो लेते हैं नॉर्मल पानी से। तो यहाँ पर हमने बॉटल को अच्छे से धो लिया है। ये देखिए बॉटल तो एकदम अच्छे से क्लीन हो गया है, मगर इसमें से थोड़ा-थोड़ा जैम का स्मेल आ रहा है, यानी हम दूसरा सामान रखेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। तो उस स्मेल को ख़त्म करने के लिए हम क्या करेंगे कि दो माचिस की तीली लेंगे और दोनों माचिस की तीली को एक साथ इस तरीके जला लेंगे। ये देखिए ऐसे। अब जलाने के बाद इस जलती हुई माचिस की तीली को हम बॉटल के अंदर जलाएंगे। जब आधा तीली जल जाएगा उसके बाद इसे इस तरीके से बॉटल के अंदर डाल दें ऐसे, ये देखिए। उसके बाद फटाफट से बॉटल का ढक्कन लगा दें, यानी इसका लीड लगाकर इसे बंद कर देंगे। एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद वापस से इसका ढक्कन खोलकर इसमें का जो तीली है उसे निकाल कर और बॉटल को वापस से एक बार वॉश कर लें, यानी अच्छे से क्लीन कर लें। फिर इसे अच्छे से ड्राई कर लें। उसके बाद इसमें जो भी सामान आप रखेंगी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और जैम का स्मेल भी नहीं आएगा। I hope आपको पसंद आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। शहद का तो हम इस्तेमाल करते ही हैं, मगर जब हम इसका इस्तेमाल करते हैं यानी निकालते हैं बॉटल में से, तो इसके साइड में लग जाता है, जिसकी वजह से चींटियों को रास्ता मिल जाता है और वो हनी के अंदर चली जाती हैं। तो उससे बचाने के लिए मैं आपको दो तरीका बताती हूँ। तो पहला टिप ये है कि आप इस तरीके से एक प्लेट ले लें या फिर इस तरीके का प्लास्टिक का ढक्कन ले लें, जिसका डब्बा ख़राब हो गया हो उसका ढक्कन भी आप ले सकती हैं। उसके बाद प्लेट में हमें दो से तीन चम्मच पानी डालना है। अब इस पानी में हमें ये शहद वाला डब्बा रख देना है। पानी की वजह से चींटियाँ डब्बे तक नहीं पहुँचेंगी और अंदर भी नहीं जाएंगी। तो ये पहला तरीका है। और दूसरा तरीका और भी आसान है। इसे रखने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा जगह चाहिए।
यही हम इसमें थोड़ा सा तामझाम है। तो चलिए दूसरा तरीका देख लेते हैं। दूसरा तरीका ये है कि जब भी आप शहद का इस्तेमाल करें उसके बाद आप क्या करें कि इस तरीके से इसके ढक्कन के अंदर साइड में हल्का सा ऑयल लगा दें। यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ, आप इसके जगह पर मस्टर्ड ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल भी ले सकती हैं। मगर ध्यान दीजिएगा कि आप घी का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि घी का और हनी का दोनों का बहुत ही ज़्यादा बैर रहता है। इसके लिए आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल मत करिएगा। और बॉटल के ऊपर वाले साइड में भी हम ऑयल को अच्छे से लगा देंगे। उसके बाद लीड को बंद कर दें, चींटियाँ अंदर नहीं जाएंगी। नेक्स्ट टिप हमारा चश्मे को लेकर है। चश्मा तो ज़्यादातर लोग इस्तेमाल करती हैं, मगर जब इसे कहीं कैरी करके ले जाना रहता है तो ये पर्स में बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेता है, यानी इसे हमें इसके डब्बे में रखना पड़ता है और डब्बे के साथ हमें रखना बहुत ज़्यादा जगह ले लेता है पर्स में। तो उसके लिए मैं आपको एक टिप बताती हूँ। आपको करना क्या है कि चश्मे को इस तरीके से सॉक्स के अंदर डाल देना है और अब इसे आप पर्स में डालिए। कितना भी छोटा पर्स हो एकदम आसानी से आ भी जाएगा और किसी प्रकार का स्क्रैच भी नहीं होगा, यानी चश्मा एकदम सेफ रहेगा और कम जगह में आ भी जाएगा। तो है ना कमाल का जुगाड़। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.